क्या आपको भी बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है? अगर गंजेपन की शिकायत हो रही है, बाल इधर उधर हमेशा गिरते रहते हैं, टूटते रहते हैं, तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए ऑनियन का ऐसा मैजिकल, आप उसको सीरम बोल सकते हैं, आप उसको मास्क बोल सकते हैं, और इसको एक बार यूज़ करके देखिए। बस तीन चार बार यूज़ करिएगा हफ्ते में, इससे ज़्यादा नहीं।
Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आपके सीवियर hair fall का सॉल्यूशन। तो बहुत ही ज़्यादा अगर आपको hair fall होने लगा है और ऐसा लग रहा है कि भाई कहीं कहीं से आपके बाल बहुत ज़्यादा ही निकल जा रहे हैं, यहाँ से या यहाँ से और इस जगह, मतलब एकदम मतलब जो आपकी स्कैल्प है वो नज़र आ रही है और गंजापन कहीं पे भी ऐसा लग रहा है कि भाई होने लग गया है बहुत ज़्यादा, अगर बाल निकल गए हैं या फिर आफ्टर प्रेगनेंसी ऐसा हो जाता है या मौसम के चेंजेस से ऐसा हो जाता है, बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं, या आपको आपका किसी तरह का सीज़र हुआ है या फिर आपका किसी तरह का तब मतलब हेल्थ से हेल्थ इशू किसी भी प्रकार का ऐसा हुआ है, तो ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जिससे हैवी hair fall होने लगता है। तो उसमें क्या है कि हम जो है ऑनियन का यूज़ करेंगे, ठीक है। ऑनियन में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सल्फ़र पाया जाता है। तो सल्फ़र जो होता है वो हमारे जो स्कैल्प को इतना अच्छा से नरिशमेंट देता है कि हमारे जो एलोपेशिया की जो शिकायत होती है वो दूर हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा वो बालों को मजबूती देता है, ठीक है। स्कैल्प में जब हमारे रूट से बाल निकलने लगते हैं तो बहुत ही एक माइनर सी एक प्रॉब्लम होती है जो मतलब सूजन जैसा एक स्कैल्प में आता है, जिसकी वजह से जो स्कैल्प में से जो हमारे बाल हैं वो बहुत ही आसानी से टूट के निकल जाते हैं, ठीक है। तो उस चीज़ को वो मजबूत करता है सल्फ़र। तो सल्फ़र जो है वो बहुत ही ज़्यादा ऑनियन में पाया जाता है, बट क्या है कि जो छोटे वाले अगर आपको मिल जाएं, जिनको शैलॉट्स बोलते हैं, छोटे वाले ऑनियन, उनमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है सल्फ़र। तो अगर आपको वो मिले तो बहुत ही ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें, इस रेमेडी को कैसे बनाना है वो मैं आपको अभी बताती हूँ, बट उससे पहले आप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये जान लीजिए कि बहुत सारे वीडियोस में बताया जाता है कि आप इसको स्टोर करके दस दिन के लिए रख लीजिए, भाई आठ दिन के लिए रख लीजिए, बट नहीं, बिल्कुल भी स्टोर करके नहीं रखना है। ऑनियन है, ऑनियन आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा वो स्टिकी स्मेल करने लग जाएगा अगर आपने इसको स्टोर करके रखा, और वो एक ताज़ी चीज़ ऐसी है जो मतलब बहुत ही ज़्यादा फंगल हो जाएगी और आपको उसके नुकसान भी हो सकते हैं। तो इसीलिए आपको इसको स्टोर करके बिल्कुल भी नहीं रखना है फ्रिज में, और इसको ताज़ा ही हमेशा बनाना है, हमेशा ताज़ा मतलब इसको प्रिपेयर करना है, ठीक। और अगर आपको ऐसा कोई बोल रहा है, कोई भी ऐसा बोलता है कि भाई रात भर लगा के सो जाओ, तो बिल्कुल भी नहीं। इसके ये आपको बहुत ज़्यादा अगर आप बालों में लगा के रात भर के लिए सो जाएंगे तो आपको इसके नुकसान भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जितना हो सके एलोवेरा, ठीक है, एक एलोवेरा का जो हम जेल निकालते हैं ना, एकदम मतलब प्लांट जेल जो होता है वो, और ये ऑनियन का, मतलब स्पेशली ये दो चीज़ें जो होती हैं ना वो बालों के लिए अच्छी तो बहुत होती हैं, बट इनको कभी भी आपको रात भर लगा के नहीं सोना चाहिए। इसको जितना हो सके आपको जब बालों को धोना है तब उस समय में आप इसको एक घंटा दो घंटा पहले लगा लीजिए, ठीक है। एक दो घंटे से ज़्यादा इसको नहीं रखना है, उतने ही देर में ये अपना काम जितना करना होता है कर देता है, ठीक है। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, कैसे हमें इसको प्रिपेयर करना है।
तो सबसे पहले हमें ले लेने हैं दो छोटे वाले ऑनियंस और साथ ही में एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का, ठीक है। और इन दोनों को ही हमें कट करके अपने मिक्सचर मिक्सर जार में मिक्स मिक्सी में पीस के अच्छे से इसका पेस्ट बनाना है, जिससे कि हमें इसका जो रस है वो मिल सके, ठीक है। उस रस को ही हमें यूज़ में लेना है, किस तरह से वो मैं अभी बताऊंगी। और एक और इंग्रेडिएंट इसमें ऐड किया जाएगा। पहले इसका अच्छे से हमने रस जो है निकाल लिया, कम से कम आपको एक चम्मच या दो चम्मच के बराबर इसका जो है जूस मिल जाएगा, ठीक है। और उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा castor oil. castor oil हम एक चम्मच लेना है। अगर आपके बाल बहुत और भी ज़्यादा हैं अगर, तो आप दो चम्मच भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट लगभग हो सके तो जितना हमारा जूस निकला है उतना लगभग जो है हमारा castor oil भी हमें ले लेना है। और दोनों अच्छे से मिक्स नहीं हो पाते हैं, बट इनको अच्छे से हमें मिक्स करना है और इसे ही अप्लाई करना है। एक से दो घंटे तक रखना है, इससे ज़्यादा समय तक हमें नहीं रखना है इसे। तो ऑनियन जो है, ऑनियन में बहुत ही ज़्यादा सल्फ़र जो है वो कंटेंट पाया जाता है, जो डैंड्रफ को भी क्योर करता है और साथ में एलोपेशिया को भी वो क्योर करता है। अभी हमें पहले क्या करना है, अपने बालों को अच्छे से मतलब कॉम्ब कर लेना है, ठीक है। नहीं तो बाद में जब हम बाल धोएंगे ना तो बहुत ज़्यादा फिर हेयर्स जो है hair fall होंगे, इसलिए पहले ही हमें अच्छे से बालों को कॉम्ब कर लेना है। और इसे हमें लेंथ में बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, हमें सिर्फ अपने रूट्स में अप्लाई करना है इसको, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी लेंगे, जो भी हमारा वाटर पीने वाला जो रहता है वो लेना है, और उसको पानी को हमें अच्छे से थोड़ा सा वेट करना है। अपने स्कैल्प को थोड़ा सा हल्का सा वेट कर लेंगे स्प्रे करके। आप जिस तरह से आप कंफर्टेबल हो उस तरह से आप वेट कर सकते हैं, ठीक है। हल्का सा वेट करने के बाद में हमें अपना जो हमने castor oil और ऑनियन और जिंजर से जो बनाया है अपना वो सीरम अच्छे से लगाना है बालों में, ठीक है।
अच्छे से मतलब चारों तरफ आप जिस तरह से भी कंफर्टेबल हो खुद लगा लीजिए या फिर किसी और से लगवा लीजिए, और अच्छी तरह से स्कैल्प में सिर्फ लगाना है और एक दो घंटे से ज़्यादा हमें नहीं रखना है। ऑनियन में जो है बहुत ही अच्छा मात्रा में सल्फ़र पाया जाता है जो एलोपेशिया की प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर देता है, साथ साथ में डैंड्रफ को भी क्योर कर देता है। और साथ में हमने जो जिंजर लिया है तो जिंजर जो है वो ऑनियन जो है hair fall को कंट्रोल करेगा, बट जिंजर जो है वो स्ट्रॉन्गनेस लाएगा, वो स्ट्रॉन्गर करेगा हमारे हेयर्स को, हमारे हेयर के रूट्स को। तो जिंजर जो है उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन्स, मिनरल्स और फैटी एसिड पाए जाते हैं जो हमारे हेयर्स को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। फ्रेंड्स, आप इसको एज अ मेडिसिन ही यूज़ करिएगा। इसको तीन चार बार अप्लाई करने के बाद आप इसे बंद कर दीजिएगा। ये बहुत रेगुलर यूज़ करने के लिए यूज़ में नहीं होता है। इसीलिए वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाना, और इससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। ठीक है friends, thank you, thanks for watching, bye bye, take care.